आज का जो हमारा वीडियो है हम बात करेंगे touch command in Linux. तो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं touch command in Linux is use to create empty files और update the time stamps of existing files. यानी कि आप touch command का यूज़ करके एम्प्टी फाइल्स Create कर सकते हैं और एग्जिस्टिंग फाइल्स के Timestamps चेंज कर सकते हैं और अपडेट कर सकते हैं। तो वो कौन से टाइम स्टैम्प है जिनको हम अपडेट कर सकते हैं वो भी हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। तो अभी हम <clears throat> यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपका जो सिंटैक्स है touch command का, that is touch आपका कमांड का name, then option and then file का नेम। तो इस स्लाइड में आप देख सकते हैं कि कुछ कॉमन ऑप्शंस हैं जो कि हम touch command के साथ यूज़ कर सकते हैं, लाइक हाइफन ए हाइफन एम। तो आपका जो हाइफन ए ऑप्शन है ये क्या करता है, change only the access time. जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम किसी एग्जिस्टिंग फाइल के टाइम स्टैम्प चेंज कर सकते हैं, तो वो हमारा पहला क्या है कि हम एक्सेस टाइम स्टैम्प चेंज कर सकते हैं हाइफन ए ऑप्शन का यूज़ करके। इसी तरीके से आप हाइफन एम ऑप्शन यूज़ करके किसी भी फाइल का मॉडिफिकेशन टाइम स्टैम्प चेंज कर सकते हैं और अपडेट कर सकते हैं आइकन से। इसी तरीके से आप हाइफन सी ऑप्शन का यूज़ करके आ, क्या करेंगे कि do not create any file, यानी कि अगर आप आपने कोई फाइल Create करना चाह रहे हैं और आप चाहते हैं कि अगर उस नाम से कोई फाइल एग्जिस्ट करती है तो वो Create ना हो, तो वो सारी चीज़ें क्या है अभी हम देखने वाले हैं प्रैक्टिकली। तो मैं यहाँ पर उसका डिटेल में नहीं जाता हूँ, तो उसको हम प्रैक्टिकली देखेंगे। तो हाइफन डी ऑप्शन क्या करता है, updated time stamp using specified date, यानी कि आप किसी स्पेसिफाइड डेट के साथ टाइम स्टैम्प अपडेट कर सकते हैं। हाइफन आर ऑप्शन क्या करेगा, किसी और फाइल का जो टाइम स्टैम्प है उससे अपडेट कर देगा आपकी फाइल को। एंड हाइफन टी ऑप्शन क्या करेगा, create a file using a specified time, यानी कि जब आप फाइल Create करेंगे तभी आप जो टाइम स्पेसिफाई कर देंगे उस टाइम के साथ आपकी फाइल Create कर देगा। तो अभी हम क्या कहते हैं, प्रैक्टिकली इनको समझ के देखते हैं तो बेटर अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो हम अपने टर्मिनल पर आ गए हैं, तो यहाँ पर मैं एल एस करके आपको ये फाइल्स दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम फाइल Create कर रहे हैं फाइल वन, तो इससे क्या होगा, हमारी फाइल वन Create हो जाएगी। एल एस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरी जो फाइल थी फाइल वन Create हो गई है। इसी तरीके से आप touch command का यूज़ करके मल्टीपल फाइल्स भी Create कर सकते हैं एक साथ। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपकी एक साथ टू फाइल्स Create हो जाएंगे। आप मल्टीपल कितनी फाइल्स Create कर सकते हैं। एंटर करूँगा मैं अगेन एल एस, तो आप देख सकते हैं file two and file three दोनों फाइल्स Create हो गई हैं। इसी तरीके से अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर इनका जो फाइल्स हैं, मैं यहाँ पर कहता हूँ एल एस हाइफन एल, तो आप देखेंगे जो आपकी फाइल वन टू एंड थ्री ये फाइल हमने Create की थी, कब Create हुई है, ट्वेल्व थर्टी वन, यानी कि अभी सॉरी ट्वेल्व ट्वेंटी वन पर Create हुई है ये फाइल्स। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी यहाँ पर मैं करता हूँ L S hyphen L U, right. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये क्या दिखा रहा है, एक्सेस टाइम।
राइट। तो आपका एल यू ऑप्शन क्या करेगा, एक्सेस टाइम दिखाएगा and L S hyphen L आपको मॉडिफिकेशन टाइम दिखाएगा, राइट। तो आप ये दोनों कमांड नोट कर लें। एल एस हाइफन एल से आपको ये जो टाइम दिख रहा है यहाँ पर, ये क्या है आपका zero zero twenty one like twenty three forty one, इस तरीके से ये जो टाइम दिख रहे हैं आपको, ये आपके मॉडिफिकेशन टाइम है, राइट। और यहाँ पर ये जो टाइम दिख रहा है आपको ऊपर L S hyphen L U से, वो एक्सेस टाइम स्टैम्प है, राइट। तो अभी मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अभी जो टाइम है हमारे क्या हो गया, ट्वेल्व ट्वेंटी टू हो गया है, राइट। तो मैं यहाँ पर करता हूँ अगर एल एस हाइफन एल करता हूँ, जैसे कि मैंने बताया हमें क्या दिखाता है, मॉडिफिकेशन टाइम स्टैम्प। तो आप देख सकते हैं अभी हमारा मॉडिफिकेशन टाइम स्टैम्प वही आ रहा है, ठीक है, जब हमारी फाइल क्रिएट हुई थी। तो मैं यहाँ पे मैं मॉडिफिकेशन टाइम स्टैम्प चेंज कर रहा हूँ, तो मैं वो क्या कर रहा हूँ, किसका कर रहा हूँ, फाइल वन का। तो टच हाइफन एम ऑप्शन का यूज़ करके एंड देन फाइल का name file one, right, then enter, then L S hyphen L. तो आप देखेंगे आपकी जो फाइल थी फाइल वन, इसका जो टाइम स्टैम्प है वो क्या हो गया है, मॉडिफाई कर दिया मैंने, यानी कि मॉडिफिकेशन टाइम स्टैम्प है वो चेंज कर दिया। अगर मैं यहाँ पर L S hyphen L U करता हूँ तो आपको वो वही दिखेगा, जो एक्सेस टाइम स्टैम्प था वो मेरा वही है twelve twenty one, right. So modification time था वो मेरा क्या हो गया है, ट्वेल्व ट्वेंटी थ्री। तो आप एल एस हाइफन सॉरी आप hyphen M option, touch command का जो हाइफन एम ऑप्शन है उसका यूज़ करके मॉडिफिकेशन टाइम चेंज कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर जाऊँ एंड टच करूँ, यहाँ पर टच एंड हाइफन क्या था हमारा A access time stamp for file two, यहाँ पर मैंने क्या लिखा फाइल टू। तो अभी जो मेरा करंट टाइम है ना उससे अपडेट हो जाएगा आपका ये टाइम स्टैम्प। तो यहाँ पे मैं आ, क्योंकि हमें पता है जो हमारा एक्सेस टाइम स्टैम्प है वो यही है सेम ट्वेल्व ट्वेंटी वन। तो मैं इसे मैं अपडेट कर रहा हूँ अपने करंट टाइम के साथ, that is twelve twenty four. तो एंटर करा, देन अगर मैं यहाँ पर करता हूँ एल यू, तो आप देखेंगे आपकी जो फाइल टू है उसका टाइम स्टैम्प, ये एक्सेस टाइम स्टैम्प है वो अपडेट हो गया है, दैट इज ट्वेल्व ट्वेंटी फोर। अगर मैं यहाँ पे करूँ एल एस हाइफन एल, तो आप देखेंगे जो मॉडिफिकेशन टाइम है फाइल टू का वो क्या है, वही है, दैट इज ट्वेल्व ट्वेंटी वन। तो एक्सेस का मतलब क्या है, जब आप किसी फाइल को एक्सेस करते हैं, मैं एल एस करता हूँ, यहाँ पर मेरी क्या है फाइल थ्री, फाइल थ्री को मैं अगर मैं यहाँ पर ओपन करूँ नैनो फाइल थ्री एंटर किया तो यहाँ पे ओपन हो गई, हेलो देयर, यहाँ पे इस मैंने फाइल को एक्सेस कर लिया, सेव कर दिया है, राइट। तो अगर मैं यहाँ पर अभी देखना चाहूँ एल एस हाइफन एल से एल यू से, तो आप देखेंगे आपकी जो फाइल थ्री थी ना, इसका जो एक्सेस टाइम स्टैम्प है यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं आप, वो वही था access time stamp that was twelve twenty one. तो अभी अपडेट हो गया होगा। अपडेट क्या हो गया है, ट्वेल्व ट्वेंटी फोर। मैंने ट्वेल्व ट्वेंटी फोर पर इसको एक्सेस किया था, किस लिए, कुछ राइट करने के लिए, आपके सामने राइट किया था। तो एक्सेस का मतलब ये है कि जब आप किसी फाइल को ओपन करेंगे, उसमें कुछ कोई भी ऑपरेशन करने के लिए, रीड राइट के लिए, तो क्या होगा, वो उसका एक्सेस टाइम स्टैम्प अपडेट हो जाएगा ऑटोमेटिक। और आप खुद से भी हाइफन ए ऑप्शन का यूज़ करके किसी भी फाइल का एक्सेस टाइम स्टैम्प अपडेट कर सकते हैं। तो मैं अगेन एल एस करता हूँ और आप देखेंगे यहाँ पर एक फाइल क्रिएट करना चाह रहा हूँ मैं, टच एंड फाइल का नेम रख रहा हूँ पाइथन फाइल, राइट। और मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, हाइफन सी ऑप्शन यूज़ करता हूँ, राइट, then enter L S करता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पर मेरी पाइथन फाइल क्रिएट नहीं हुई है। तो हाइफन सी ऑप्शन क्या करता है, अगर उस जो हम फाइल का नेम पास कर रहे हैं उस नेम से फाइल एग्जिस्ट नहीं करती है तो ये न्यू फाइल क्रिएट नहीं करेगा। अगर फाइल एग्जिस्ट करती है तो क्या करेगा, उसका टाइम स्टैम्प को अपडेट कर देगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पे जाता हूँ, पहले मैं यहाँ पर एल एस हाइफन एल करता हूँ, तो मैं नेम्स वाली फाइल की बात करता हूँ, इसका टाइम स्टैम्प क्या है, ट्वेल्व थर्टी टू, राइट। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, touch hyphen C and names, right, then enter, then L S hyphen L करता हूँ। तो आप देखेंगे नेम्स जो फाइल थी इसका इसने जो टाइम स्टैम्प था वो क्या कर दिया है, अपडेट कर दिया है। कौन सा मॉडिफिकेशन टाइम स्टैम्प क्या कर दिया है, अपडेट कर दिया है, दैट इज ट्वेल्व ट्वेंटी सिक्स कर दिया। यानी कि हाइफन सी ऑप्शन क्या करता है कि न्यू, अगर जिस जो नेम फाइल का आप पास कर रहे हैं उस नेम से कोई फाइल एग्जिस्ट नहीं करती तो ये न्यू फाइल क्रिएट नहीं करेगा। इंस्टेड ऑफ दैट अगर फाइल एग्जिस्ट करती है तो क्या करेगा, उसका टाइम स्टैम्प अपडेट कर देगा, जो कि हमने यहाँ पर देखा है। तो ये थी हमारी touch command. I know बहुत सारे ऑप्शंस रह गए हैं, बट यहाँ पर मैंने वही चीज़ें कवर करी हैं जिससे कि हमारी वीडियो की लेंथ ज़्यादा लंबी ना हो। अगर मुझे लगेगा, अगर आप लोगों को लगता है कि मुझे बाकी ऑप्शन भी कवर करना चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट करें, मैं नेक्स्ट वीडियो में उनको कवर कर दूँगा। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अभी हमने क्या देखा कि हम कैसे मल्टीपल फाइल्स को क्रिएट कर सकते हैं एंड कैसे हम सिंगल, कैसे हम एक एम्प्टी फाइल क्रिएट कर सकते हैं सिंगल, देन कैसे हम मल्टीपल एम्प्टी फाइल्स क्रिएट कर सकते हैं, कैसे हम फाइल्स का एक्सेस टाइम स्टैम्प अपडेट कर सकते हैं, कैसे हम फाइल्स का मॉडिफिकेशन टाइम स्टैम्प अपडेट कर सकते हैं। तो ये चीज़ें हमने कवर की और हमने देखा जो हमारी touch command है वो क्या करती है, बेसिकली एम्प्टी फाइल्स क्रिएट करती है एंड उनके टाइम एग्जिस्टिंग फाइल्स के टाइम स्टैम्प को मॉडिफाई करती है। कौन से टाइम स्टैम्प थे, access time stamp and modification time stamp. तो एक्सेस टाइम स्टैम्प्स के टाइम स्टैम्प के लिए हमने हाइफन ए ऑप्शन यूज़ किया एंड मॉडिफिकेशन टाइम स्टैम्प के लिए हमने हाइफन एम ऑप्शन यूज़ किया। इसी तरह से हमने यहाँ पर ये लास्ट में हाइफन सी ऑप्शन का यूज़ करा और देखा। साथ ही हमने देखा एल एस हाइफन एल से हमारे पास ऑप्शन आएगा तो इसका आएगा मॉडिफिकेशन टाइम स्टैम्प का and hyphen L S hyphen L U करूँगा तो हमारे पास कौन सा आएगा, एक्सेस टाइम स्टैम्प शो करेगा ये। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।